Hello friends, मैं रजकांति स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर। तो देखिए फ्रेंड्स, आज बिल्कुल ही नया ट्रेंडिंग स्लीव डिजाइन लेकर आ गए हैं। तो देखिए यहाँ पर लंबाई रखेंगे पाँच इंच और कपड़े को फोर फोल्ड में कर लेना है। बिल्कुल नए तरीके से आप लोग के स्लीव डिजाइन cutting करना बताएंगे। तो देखिए एक मार्क हम ढाई इंच पर करेंगे और दूसरा मार्क भी हम ढाई इंच पर ही करेंगे और इसे हम बॉक्स बना लेंगे। तो देखिए यहाँ पर बॉक्स बना लेंगे और यहाँ पर हम गोलाई में वन इंच के गोलाई में शेप में गोल मार्क कर लेंगे राउंड शेप में। तो देखिए यहाँ पर हम मार्क करेंगे दो दो इंच पर। तो देखिए ऐसे ही पूरे गोलाई में दो दो इंच पर आपको मार्क लगा लेना है। तो देखिए इस तरीके को आपको गोलाई में मार्क को लगा लेना है। तो देखिए जिस तरीके का हमने लाइन ड्रॉ किया हुआ है उसके अकॉर्डिंग आपको cutting कर देना है। इसलिए बहुत ही खूबसूरत लगते हैं पहनने पर फ्रेंड्स, और इसे बनाना भी बहुत आसान है। आप वीडियो को पूरा पूरा वॉच कीजिएगा ताकि अच्छे से समझ में आ जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने दोनों पार्ट को एक ही साथ को cutting किया हुआ है। तो देखिए यहाँ पर नेट फैब्रिक के हम इसे बना रहे हैं, तो नेट फैब्रिक पर इसे हम रख लेंगे और बीच में पिनअप लगा लेंगे और उसके अकॉर्डिंग आपको दोनों तरफ से सिलाई अटैच कर देना है। तो ऐसे ही दूसरा साइड भी आपको सिलाई अटैच कर देना है। तो देखिए हमने दोनों तरफ से सिलाई अटैच कर दिया हुआ है। जो भी एक्स्ट्रा नेट फैब्रिक है या कपड़े हैं उसे cutting कर देंगे और इस पर छोटे-छोटे कट्स लगा देंगे ताकि आपका जो इसका फिनिशिंग से गुलाई निकले। और इसे हम सीधे साइड में कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके का आपको सीधे साइड में कर लेना है। और प्लीज़ मेरे चैनल पर नए होंगे तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा दोस्तों। तो देखिए इस तरीके का आपको ऊपर से भी एक सिलाई अटैच कर देना है और दूसरा साइड भी एक सिलाई अटैच कर देना है।
तो देखिए ऐसे ही पूरे में सिलाई को अटैच कर देना है ताकि आपका कपड़े और नेट फैब्रिक इधर उधर नहीं खिसके। तो देखिए इस तरीके का आपको गोलाई में सिलाई अटैच कर देना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम नेट फैब्रिक की चौड़ाई रखेंगे तीन इंच और इसे लंबे कपड़े, लंबे नेट फैब्रिक को ले लेना है क्योंकि यहाँ पर हम फ्रिल बनाएँगे। तो नेट फैब्रिक को यहाँ पर आपको दो फोल्ड में कर लेना है और इस पर सिलाई अटैच करना है। तो चलिए ऐसे ही पूरे में सिलाई को अटैच कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने सिलाई अटैच कर दिया हुआ है और यहाँ पर हम छोटा छोटा प्लेट्स बनाएँगे। इस पर आपको छोटा छोटा ही प्लेट्स को बनाना है, बिल्कुल बड़ा बड़ा नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं अच्छे लगेंगे, बड़े बड़े हो, बड़ा बड़ा हो जाएँगे तो इसलिए यहाँ पर छोटा छोटा चुनट को लगाएँगे। तो देखिए इस तरीके का आपको चुनट बनाना है। तो देखिए ऐसे ही पूरे चुनट को हम बना लेंगे। तो देखिए इस तरीके का आपका चुनट बन के रेडी होगा और इसे अंदर की तरफ से हाफ इंच अंदर करके ऊपर से सिलाई अटैच कर देंगे। ये स्लीव का डिजाइन बहुत ही खूबसूरत लगते हैं फ्रेंड्स पहनने पर। तो देखिए इस तरीके का आपका फ्रिल लगकर अटैच हो जाएँगे। तो देखिए यहाँ पर हम लेस अटैच करेंगे। तो देखिए पूरे गुलाई में आपको लेस को अटैच कर देना है। वैसे ही दूसरा साइड भी आपको लेस को अटैच करना है।
तो देखिए दोनों तरफ से लेस अटैच हो चुका है। तो चलिए हम अटैच करते हैं। देखिए इस तरीके का हमने बैक नेक पर डिज़ाइन बनाया हुआ है फ्रेंड्स, और ये डिज़ाइन हम इसी चैनल पर अपलोड किया हुआ है। आप इसे देखना चाहते हैं इसका डिज़ाइन का वीडियो तो इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। तो देखिए एक मार्क हम तीन इंच पर लगाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स वो हम ढाई इंच के लिया हुआ है, लेकिन हाफ इंच एक्स्ट्रा रख करके हम अटैच करेंगे। तो देखिए यहाँ पर तीन इंच पर मार्क लगाएंगे और इसे अटैच करेंगे। तो देखिए एक इंच इधर से अंदर की तरफ से मार्क लगाएंगे और दूसरा साइड भी एक इंच उधर से भी मार्क लगाएंगे और इसे एक इंच अंदर की तरफ से रख करके सिलाई को अटैच कर देंगे। तो देखिए इस तरीके का आपको सिलाई अटैच कर देना है। वैसे ही दूसरा साइड भी एक इंच अंदर की तरफ से रख करके और दोनों तरफ ही तीन तीन इंच ही पर मार्क लगाना है आपको और अंदर की तरफ से एक इंच रख करके सिलाई अटैच कर देना है। तो देखिए इस तरीके का आपको स्लीव बन के रेडी होगा। तो देखिए फ्रेंड्स वैसे ही दूसरा साइड भी आपको स्लीव को अटैच कर देना है। तो देखिए हमने दोनों तरफ से स्लीव को ऐसे ही अटैच कर देंगे और एक सिलाई और अटैच कर देंगे ताकि दोनों तरफ से दो दो धागे बरोबर की तरफ से दिखे, इसलिए एक सिलाई और अटैच कर देंगे फ्रेंड्स। तो देखिए इस तरीके का आपको सिलाई अटैच कर देना है। वैसे ही दूसरा साइड भी आपको स्लीव को अटैच करना है। तो देखिए फ्रेंड्स फाइनली हमने दोनों स्लीव अटैच कर दिया हुआ है। आप लोग बताइएगा ये बाजू का डिज़ाइन कैसा लगा। यदि वीडियो पसंद आया होगा तो मेरे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा।